वेल्कम बैट क्लास्टिक्स, लेटी स्टार्ट विद सब्जेक्ट मैंस, चैक्टर फाइफ एंड लेक्टर फर्स्ट, चैक्टर करें हैं फ्रैक्शन्स, क्या होते हैं इसको समझना है, फ्रैक्शन किसको कहते हैं, फ्रैक्शन मीन्स होता है भाग, फ्रैक्शन मीन्स पार्ट, फ्रैक्शन मीन्स क्या होता है, पार्ट, फ्रैक्शन मीन्स क्या होता है, पार्ट, फ्रैक्शन है, भाग, इसे आदमी अपने लाइट में के बोलता है, कि आधा हाग, एक चौथाई हाग, ठीक्या, यही देखियो हैं आपिस सबसे पहले हम लेते हैं जो आप बोलते हैं कि आधा ठीक है तो आधा भाग को क्या कहें हैं हाफ पार्ट इंग्लिश में क्या कहें हाफ पार्ट हाफ पार्ट क्या होता है हाफ पार्ट क्या होता है 1x2 एंग्लिश थे रफ पार्ट क्या होता है थे लिव क्या क्या है मैंक्यों पो거를 तो इसे इसकी फुल पार्ट का हाफ ठीक है न तो में क्या दिया फुल पार्ट यह बनाया था और इसको हमें हाफ कर दिये तो वन पार्ट बनाया था यह यह आपका शेड़ेट हो जाएगा इसको क्या कहेंगे हाफ पार्ट दियुमिनेटर वन दियुमिनेटर वही पार्ट होता है तो टू पार्ट है ठीक है तो पार्ट में वन पार्ट शेड़ेट है अब देखिए जैसे कि आप मोलते है एक चौथाई ठीक है तो एक चौथाई क्या होता है वन पार्ट होता है एक चौथाई पार्ट क्या होता है वन पार्ट होता है इंग्लिश में कहते हैं एक चौथाई को फोर्थ पार्ट ठीक है ना फोर्थ पार्ट और इसको ऐसे बनाएंगे डिलोमिनेंटर में इसको नमबर होता है तो से वही नमबर और पार्ट होते हैं टोटल नमबर और पार्ट किलता फोल बनाएंगे इसमें एकारेंगे, एक ऐसे करेंगे यह कितना हो गया फोर पार्ट होगां न पॉटल पार्ट 4 इस को स्थमinों के बाट manner अभी पूर पार्ट ये वनबार या इसको सेटेट रुछटा Ce यह क्या है? 1 by 4, मतलब 4 part में से 1 part, 4 part है ना? 1, 2, 3, 4, 4 part में से 1 part, ठीक है? जैसे की किसी की पास total mango है, 20, तो total mango अगर किसी की पास 20 है, तो हम बहुते हैं कि उस mango का जो है part, किसी को 1, 4th part हम दे दिया, ठीक है? तो 20 का 1, 4th part हमने किसी को दे दिया, ठीक है? तो 20 का 1, 4th part तो 2, 5 होगे? 20 का 1, 4th part, इसको अगर किसी को दे दिये, तो आप इसको कट करें, 4, 5, 5, 3, that is 5, मतलब 20 में से 5 mango हमने किसी को दे दिया, तो इसका मिंसी होता है कि 1, 4th part या 4th part of the 20, we give to another. तो यह इस तरव से 4th part, आपने देखा, आप देखिए, 2 3rd part, यह क्या होगा? जैसे कि हमने, यह बनाया, और इसको बनाना है, 2 3rd part, तो थर्ड पार्ट, तो थर्ड पार्ट, तो थर्ड पार्ट, आप देखिए, क्या होता है? तो टोटल उपर आप, जो पार्ट जो कितना है, टोटल उपर आप पार्ट थ्री बनाएंगे, और शेड़ पार्ट तो बनाएंगे, तो टोटल आपर पार्ट थ्री इसको बनाएगे, यह अब क्या सेंटर, है ना त्री पार्ट होगा वान तू त्री और इसमें कितने पार्ट शेटेट होगे तू यह आपका एक शेटेट और यह आपका दूसरा पार्ट शेटेट अब यह हो गया तू थार्ड पार्ट मिन्स थ्री पार्ट में से तू पार्ट आपका यह शेटेट पार्ट तो इसके बाद देखिए त्री फिफ्ट पार्ट इसमें कितना टूटल पार्ट हम बनाएंगे फाइट पार्ट में देखिए कि वा टूट दूत्ती फॉर वा एला पार्ट हो गया और और हम राट होगा है शेटेट पार्ट पार्ट थी पार्ट सब्सक्राइब और किसी को भी इसमें पर सकते हैं इसक्ते फुल कितना करेंगे थेए पार्ट ही करें और 1948 कि तो आप ये बना देगे, टोटल लूमर आप फाइव पार्ट करेंगे और उसमें से थ्री पार्ट हम शेड़ करने, राइट, अब देखिए, अब इसके बाद हम देखते हैं, आपने ये फ्रेक्शन देखा, फ्रेक्शन मींज पार्ट, टीक है, नौ, नेक्स्त विसमें इपोर्टेट में बतातू, प्रॉपर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् a fraction whose numerator is less than its denominator a fraction whose numerator is less than denominator a fraction whose numerator is less than denominator is less than three by 5 denominator is less than denominator is less than 7 by 19 9 by 31 21 by 43 इस तरह से इसमें क्या होगा, प्रॉपर फ्रेक्शन ने निमिनेटर कह होगा और दिमिनेटर जादा होगा, तो यह प्रॉपर फ्रेक्शन है अब देखियाँ, नेच्ट इंप्रॉपर फ्रेक्शन इंप्रॉपर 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 फ्रेक्शन क्या होता है इंप्रॉपर फ्रेक्शन इस जस्ट अपोजिट तू दब्रॉपर फ्रेक्शन इसमें क्या होता है, जो इंप्रॉपर फ्रेक्शन है वो बड़ा होता है, डिनुमिनेटर चोटा नम्बार होता है, ठीक है, आफ्रेक्शन उस नुमिनेटर इस ग्रेटर और इक्वल तो इट्स डिनुमिनेटर, इसमें कहा है, नुमिनेटर प्रेटर इस ग्रेक्शन उस ग्रेक्शन उस नुमिनेटर, एक्शाम्पल जैसे इसमें यह जो 3 by 5 है इसके बहुत रिवर्स को देजिए 5.3 एक ना इंप्रॉपर उसके बार 19 अपॉं 7 परसुं एक है 23 33 खे फ्सके बार 19 थी थे पार 19 बार 5 54 3 ant कर दो tyre 13,100 एक प्रॉपर श्रॉपर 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 Sempre किए मिश्ट फ्रेक्शन थी किया हता है मिश्ट फ्रेक्शन अ कम्बिनेशन और गूल नंबर और फ्रेक्शन जीसे कि इग्जामपल सुने में वादा आपको 2 is to 1 upon 3 ठीक है फिर 3 is to 2 upon 5 3 is to 2 upon 5 इस तरह से जो combination of whole number and fraction whole number also more fraction whole number also more fraction ठीक है तो यह जो है हमका mixed fraction over is to 5 upon 7 इसको आप mixed fraction कहें होगे है कि इसमें whole number भी है और fraction भी है ठीक है तो यह combination है whole number और fraction का जिसको हम mixed fraction कहाते हैं और इसको आप proper या in proper fraction भी change कर सकते हैं देखें कैसे होगा इससे multiply करते हैं ठीक है अफिया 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 प्फिया अफिया अफिया इसको आप 3,2,6 or 1,7 क्या अबला 7 upon 3 इसको चेंच कर दीजीए 5 तो यह 15 15 or 2 17 सब्सक्राइब कर सकते हैं मिक्स फ्रेक्शन से किसमें प्रापर या इक प्रापर फ्रेक्शन में तो यह आपका फ्रेक्शन आपने समझा और ताइपस आप आपने देखा ठीक है न तो इस तरह से यह इक पॉटेंट आपका आज का जो लेक्शर है इसको आप अच्छे से पड़ लिजिएगा समझ लिजिएगा ओके और फिर इसके आगे हम एक्सरसाइज करेंगे कि ऑसे मांडे एकशन आपके मेंड शेंट चर्चर्च आपके बवाइड अवक्त्ह नी आपके और रसेक्श कैसे ओकशनके आपके अपके बवैच्चर um cave